Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग सब? तो ये है weekend का ब्लॉग जो इस दिन हमारे लिए बहुत अच्छा ये दिन था। तो ये सैटरडे का है जब हम लोग जा रहे हैं एक जगह, बहुत दिनों से हमारा मन था जाने का, बट पता नहीं वो काम पूरा नहीं हो रहा था इसलिए। तो बस यही यहाँ पे पेट्रोल भरवा रहे हैं हस्बैंड गाड़ी में, तो हम लोग वहीं पे रुके हुए हैं और आरुष की मस्ती चालू है। तो ये है अष्टलक्ष्मी माता का मंदिर, चेन्नई की बहुत पुरानी और फेमस मंदिर है। तो बहुत दिनों से हम लोग सोच रहे थे जाएंगे, बट एक बार हमने प्लानिंग की थी, लेकिन इनका टाइमिंग जो है ना मंदिर का वो मतलब बारह बजे मॉर्निंग में जो होती है ना, आफ्टरनून में बंद हो जाती है। इनका इनका दरवाज़ा जो पट जो होता है वो बंद हो जाता है, फिर शाम के चार बजे खुलता है। तो हमने इस दिन कुछ भी नहीं खाया था, बस फ्रूट्स खाया था और शाम को हम लोग गए थे माता का दर्शन करने के लिए। अच्छा, यहाँ पे सबसे अच्छी बात जो थी ना, बगल में, जस्ट बगल में सौ मीटर के बगल में ही आ, बीच है, जो मैं आपके साथ आगे शेयर कर रही हूँ। और यहाँ पे बार्गिंग चल रही है, आ, जो फ्रूट और जो फ्लावर्स होते हैं। एक्चुअली हम लोगों की शक्ल देख के ही ना यहाँ के जो दुकानदार होते हैं वो दस रुपये का सामान हमें बीस रुपये में देते हैं। ये यहाँ पे हमने बहुत बार नोटिस करी है। एंड यहाँ पे जो था माता का फ़ोटो एंड वीडियो लेना अलाउड नहीं था, बट फिर भी मैंने चोरी छुपे आप लोगों के लिए ले ही लिया, थोड़ा सा जूम करके मैं दिखाती हूँ। तो ये है माता अष्टलक्ष्मी, इनका जो है ना मतलब आठ रूप है। बहुत अच्छा ये मंदिर है, मतलब इतनी शांति मिली ना कि मैं क्या बताऊँ। और ये है धैर्य लक्ष्मी, जो मैंने आप लोगों के लिए शूट किया था। उसके बाद दर्शन हमारे हो गए थे कंप्लीट। उसके बाद ये ना मंदिर के छत से मैं आपको दिखाती हूँ, ये समुद्र दिखाती हूँ मैं। समुद्र इतनी अच्छी लग रही थी ना, बिल्कुल ब्लू। महाबलीपुरम हम लोग गए थे ना तो वहाँ का समुद्र बिल्कुल पीला पीला सा था, अब ये तो बिल्कुल नीली, जैसे कि अब्रॉड वगैरह अमेरिका विदेश वगैरह में होता है ना, बिल्कुल नीली थी यहाँ पे। तो ये है मंदिर का पूरा जो आंगन वगैरह है वो हमने पूरा चारों तरफ हमने घूम फिर कर उसके बाद हमारा दर्शन कंप्लीट हो चुका था। बहुत ही भव्य दर्शन और अच्छी तरह से हुआ था, मन बिल्कुल खुश हो गया था। तो बस हमारा दर्शन कंप्लीट है। एंड अभी हम लोग जा रहे हैं बीच पे, और टाइम बहुत अच्छा था, साढ़े चार बज रहे थे, साढ़े चार या पौने पाँच हो रहा होगा। और ये आरुष के पापा उसको गोदी में लेके जा रहे हैं, क्योंकि हमारे पैर में शूज़ नहीं थे, हमने गाड़ी में ही उतार दिया था ताकि ग्लास वगैरह जो है वो आरुष के पैर में ना लग जाए, क्योंकि बीच वगैरह पे ना कांच वाँच भी टूटा होता है इसलिए। और ये है लहर, हमने यहाँ पे कम से कम मतलब साइड में लहर के पास बीच पे हमने एक सवा घंटा हम लोग रहे थे। और एक चीज़ मैं आप लोग के साथ और शेयर करूँगी, इतने सारे पर्ल्स हमें मिले थे ना, जो शिप होती है ना छोटी वाली शिप, हम मैं आपके साथ नेक्स्ट ब्लॉग में ज़रूर शेयर करूँगी। बच्चे वाले ही थे बट बहुत ही लकी माना जाता है। पता नहीं कितने लोग सोचते हैं नहीं बताना चाहिए, बट मेरे आ, मैं हर चीज़ आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। तो बहुत सारे पर्ल्स हमें मिले थे यहाँ पे।
जो भी देखता है सब वहाँ पे भी सब बोल रहे थे कि ये बहुत लकी लोगों को मिलता है, सबको नहीं मिलता है। तो भगवान करे हमारे लिए बहुत अच्छा लक लेके आए और बहुत मज़ा आ रहा था। मतलब आरुष तो इतना इंजॉय करता है ना मतलब ऊपर टी शर्ट तक इसने भिंगा लिया था छप छप करके, उसको तो बस आने का मन ही नहीं कर रहा था, ज़बरदस्ती उसको हम खींच कर लाए थे, अगर इसको मैं छोड़ देती तो यहीं बैठा रहता। बहुत ज़्यादा हमने वहाँ पे मज़े किए थे, बहुत ज़्यादा। और धूप का, धूप था थोड़ा ना तो ज़्यादा कुछ वहाँ खाने वाने को मिल नहीं रहा था, बस थोड़ा सा चाट वगैरह जो होता है ना, मूंगफली वाला यहाँ जो कच्चे आम के साथ होता है वो मिला था। और हमने पॉपकॉर्न खाया था, बस हो गया। सॉरी पॉपकॉर्न नहीं, कॉर्न खाया था हमने, बस जो भुट्टा जिसको बोलते हैं वो। और इसको देखो पापा इसको खींच रहे हैं, इनको बस अंदर समुद्र में जाना है, बस इनको इतनी एक्साइटमेंट है। और इसको आप देख सकते हो ये कितना खुश है, इतना मज़ा आया था ना कि मैं क्या बताऊँ। उसके बाद हमारा एक सवा घंटा ख़त्म हो गया था एंड हम लोगों ने यहाँ पे जो भुट्टा होता है वो खाया था, बहुत टेस्टी था। और उसके बाद फिर हम लोग आ, आ गए थे वापस। बहुत मज़ा आया था, बहुत मन खुश, पूरा बालू बालू सा हो गया था, रेत पूरा भर चुका था। उसके बाद हम लोग आ गए थे, शाम के सात बज गए थे आते आते हमें। तो हमने गीतम में बैठ के बस मज़ेदार वाला जो होता है ना चटपटा सा सब कुछ खाया। आ, जो सबसे पहले मैंने मंगाया था पानी पूरी, जो मैंने दम भर के खाया था, मुझे बहुत टेस्टी लगता है। मैं कहीं भी गीतम में ना शाम के टाइम में स्नैक्स, और ये समोसा जो देख रहे हो ना चेन्नई में बहुत रेयर मिलता है, आ, बिल्कुल गुड़गांव वाला स्वाद मुझे इस समोसा में आ रहा था। तो मैंने पूरा डाइटिंग वाइटिंग को मारी गोली और मैंने कहा पहले मैं खाऊंगी पानी पूरी दम भर के, उसके बाद समोसा मैंने खाया। उसके बाद फिर हमने combochaat ऑर्डर किया था, जिस combochaat में ना बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जिसमें ये कॉम्बो चा combochaat का प्लेट है जिसमें पानी पूरी है, पाव भाजी है, चाट है, जो समोसा में जो दही वगैरह डाल के छोले वगैरह डाल के बनाते हैं ना वो है, पापड़ी चाट है, आ, उसके बाद सब्जियों वाला चाट होता है वो है, और ये है भाजी जो पाव का भाजी होता है वो, ये है आलू का मसाला इसमें गोलगप्पा में भरने वाला वो, बहुत टेस्टी combochaat था। और हम बिल्कुल हो चुके थे फुल फुल इतना हो चुके थे ना कि अब गाड़ी में बैठने का भी मन नहीं कर रहा था, मन कर रहा था यहीं कोई बेड लगा दे, हम लोग लुढ़क पुढ़क जाए, मतलब ऐसी वाली हालत थी। उसके बाद खूब मज़े से हमने खाया और आरुष ने अपना उत्पम एंजॉय किया, उसको अब साउथ का खाना पसंद आने लगा है। एंड मैंने तो बहुत दम भर के खाया, इतना टेस्टी मुझे मुझे तो ऐसे ही चटर पटर चीज़ ही अच्छे लगते हैं, मिठाई विठाई मुझे उतना पसंद नहीं है, बस ये चटर पटर चीज़ें बहुत टेस्टी था। और कॉम्बो में इतना दिया था ना कि हमने कहा था हम तो एक प्लेट भी ऑर्डर करते ना तो हम दोनों जन का हो जाता, तो काफ़ी हैवी हो गया था हमारा। हस्बैंड से पूछ रही हूँ ये ले लो ये ले लो आप, ये बोल रहे नहीं तुम अपना खाओ, मेरे को नहीं खाना, मेरा बहुत ज़्यादा इनफ हो चुका है। उसके बाद हमने अच्छा सा दिन खूब मज़ेदार वाला एंजॉय किया एंड आ गए घर। घर आने के बाद हम लोगों ने बस नहा वहा के गर्म पानी से सो गए। कैसा लगा मेरा ये weekend वाला ब्लॉग बताइएगा ज़रूर। थोड़ा भी अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए एंड कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं कल के नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए tata bye bye take care. बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने इसमें ऐड नहीं किया क्योंकि ये ब्लॉग लंबा हो जाता और हम फाइनली आ चुके हैं घर। चलिए मिलते हैं कल, तब तक ख्याल रखिए आप।